इसमें बहुत सारा पोषक तत्व है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास तो है ही, इसके अलावे बहुत से लाखों की संख्या में बैक्टीरिया है, लाखों की संख्या में उपयोगी फंगस है, एक्टिनोमाइसिटीज है, जो आपकी पौधे पर एक आवरण बना लेता है और बाहरी जो भी आघात होने वाले हैं रोगों के, कीटों के, उस आघात से आपके फसल को बचाता है। यानी आप जिस फसल में इसका छिड़काव करते हैं उसमें कीड़े मकोड़े और रोगों का प्रकोप नहीं के बराबर होगा, क्योंकि उसको या तो भगाने का काम करता है या उसको मारने का काम करता है। तो ज़्यादातर इसका उपयोग हम लोग करते हैं भगाने के लिए, क्योंकि आपका फसल निश्चित रूप से रोग भगाने के लिए एक तरह से रिपेलेंट का काम करता है।
रोग भगाने के लिए।
आपने अगर कर दिया है तो इसके प्रभाव से आपके फसल में कीड़े मकोड़े का प्रभाव कम दिखेगा, वहाँ अटैक कम होगा।
इसलिए कि इसमें अगर पौधे में ताकत होगा तो कीड़ा रोग अपने भगेगा, स्वच्छ होगा।
हाँ, ताकत भी होती है और दूसरी बात कि इसमें कुछ स्मेल भी है जिसके गंध से भी कीड़े मकोड़े भागते हैं। तो इस तरह से, और इसके अलावे बहुत सारे पौष्टिक तत्व हैं, सूक्ष्म तत्व भी हैं, जिसके वजह से आपका पौधा काफ़ी विकसित होता है और आपकी, आपके पौधे में जो फल लगेंगे वो भी काफ़ी पुष्ट होगा, आपके दाने अच्छे होंगे और उत्पादन अच्छा होगा।
एक प्रकार का सर टॉनिक हो गया।
हाँ, तरल खाद इसीलिए बोलते हैं कि जैविक खेती में आप चूँकि अभी बाज़ार में बहुत सारे ऐसे रासायनिक दवा मिल रहे हैं जो आपके पौधे को लाभ कम पहुंचाते हैं, हानि पहुंचा रहे हैं और आपको ज़्यादा से ज़्यादा घाटा भी हो रहा है, नुकसान भी हो रहा है और आपका पर्यावरण भी दूषित हो रहा है। उसके वजह से आपके लिए हितैषी जो जीव हैं, जो बैक्टीरिया हैं, वो सारे मर भी जाते हैं और आपका पर्यावरण भी दूषित हो रहा है। तो उन चीज़ों से बचाव के लिए ये ज़रूरी है कि आप अपने घरों में कम से कम खर्च में उपयोगी खादों को बना करके आप अच्छी पैदावार प्राप्त कर सकते हैं और पर्यावरण को भी संरक्षित रखने में मदद कर सकते हैं।